No said the king then then don't hang him from the tree throw him into the river throw mean फेंकना। तो टर्टल क्या वो किंग जो होता है वो और गुस्से में आ जाता है कि इसकी फेवरेट प्लेस शायद ट्री है तो मैंने तो नहीं इसको ट्री पे हैंग करना, अब हमने इसको दरिया में फेंकना है। Please don't said the turtle I hate water I don't want to get wet तो टर्टल जो होता है वो समझ जाता है कि जब मैंने वो असल में हैंग होने से डर रहा होता है तो इसलिए वो कहता है, मुझे हैंग कर दो। तो उसके ख्याल में होता है कि ये मुझे छोड़ देगा। अब वो समझ गया जाता है कि अब मैं उल्ट बोलूँगा तो ये शायद मेरी समझ जाए मुझे छोड़ दे। तो वो कहता है please don't said the said the turtle I hate water turtle कहता है कि नहीं, मुझे ना पानी में फेंकना, मुझे पानी से नफ़रत है, मैं गीला नहीं होना चाहता। तो please don't throw me into the river कि प्लीज़ मुझे पानी में ना फेंको। तो जो किंग होता है वो बड़ा खुश होता है कि अब ये पानी से डर रहा है। तो वो कहता है throw him in at once कि इसको अभी फेंको जो है पानी में। Said the king to his servants जो वो अपने सर्वेंट्स से बोलता है कि इसको अभी फेंको। इसको डर लग रहा है ना वाटर में तो अब इसको फेंको। They threw the turtle into the water वो उसको पानी में फेंक देते हैं। The turtle swam away happily क्योंकि टर्टल जो होते हैं वो तो रहते ही वाटर में, उनकी वो फेवरेट प्लेस वाटर होती है। तो जब वो जो होते हैं वो हैप्पीली उसमें ना स्विम करना, वो तैरना शुरू कर देते हैं। This time it sang a new song वो जब उसको वाटर में फेंकते हैं तो वो हैप्पीली जब स्विम करना स्टार्ट कर देता तैरना स्टार्ट कर देता है तो वो एक फिर न्यू सॉन्ग बोलना शुरू हो जाता है। The foolish king has a big nose तो फुलिश मीन बेवकूफ़। पहले तो वो उसको सिर्फ़ यही कह रहा था ना the king has a big nose तो वो उसको कहता है, बेवकूफ़ किंग जो है has a big nose the foolish king has a red nose कि ये जो है, ये किंग जो है, इसके सिर्फ़ रेड नोज़ और बिग नोज़ ही नहीं, ये है भी बेवकूफ़ है। तो वो उसको ना मज़ाक उड़ाना कहता है foolish dog the foolish king was very angry जो वो फुलिश डॉग बेवकूफ़ किंग होता है, उसको बहुत गुस्सा आता है। He his nose become redder and bigger कि उसकी नोज़ होती है और ज़्यादा रेड और बड़ी होना शुरू हो जाती है। His servant smile to see it कि जो उसके मुलाजिम होते हैं ना, वो भी उसको देखे मुस्कुराना शुरू कर देते हैं कि देखो हमारा किंग जो है वो कितना फुलिश है। Student you have enjoyed it देखिए कि उसने जैसे उसके फ्रेंड जो मंकी उस आदमी का फ्रेंड था, उसने भी देखे तरकीब लड़ाई और उसने वो उससे कैप ले ली कि जो उसका वो करता है उल्ट काम करके उसने ना उसकी ले ली। और इसी तरह उसने जो ये क्लेवर टर्टल था, उसने भी देखा कि फुलिश डॉग जो है इसको मैं कैसे बेवकूफ़ बना सकता हूँ। तो उसने भी देखे उसकी जो फेवरेट प्लेस है उसी को उसने हेट करना शुरू कर दिया। और तो जो फुलिश किंग था उसने वही उसको उसकी फेवरेट प्लेस में ही पनिश के तौर में फेंक दिया। तो वो इस तरह अपने वापस वाटर में चला गया। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे लर्न टू रीड कि यहाँ पे उन्होंने क्वेश्चंस दिए गए हैं स्टोरी के और उसी को आपने नीचे उनके आंसर भी हैं। अब हमने इनमें से क्वेश्चन बोलेंगे तो नीचे जो उनके आंसर्स हैं उनको हमने करेक्ट आंसर जो होगा उसका नंबर जो होगा ए बी सी उनमें से वो हम उनके फ्रंट पे राइट कर देंगे। जैसे what was the turtle doing when the king saw it कि जब वो जो टर्टल है उसने किंग को देखा तो उसने क्या किया? आंसर इसका वॉकिंग अलोंग सिंग तो इस पहला जो आंसर उन्होंने डन किया हुआ है बी है कि जब वो टर्टल ने किंग को देखा था तो उसने क्या किया था? तो बी में देखें वहाँ पे बी है तो इसका बी में है walking along singing a song कि वो जो था उसको वो चल रहा था रोड के किनारे पे और साथ वो एक गाना भी गा रहा था। इसी तरह नेक्स्ट है why was the king angry कि किंग जो था वो नाराज़ क्यों हो गया था? अब हमने इसमें से आंसर देखना है कि वो क्यों नाराज़ हुआ था। तो इसका आंसर है because the turtle was singing about his no nose कि वो जो टर्टल था, वो जो सॉन्ग बोल रहा था, वो किसके बारे में था? उसकी नोज़ के बारे में, उसका मजाक उड़ा रहा था। अब यहाँ पे ये कौन से नंबर पे है? ए तो हम यहाँ पे भी ए राइट कर देंगे। तो नेक्स्ट है नेक्स्ट क्वेश्चन है did the turtle really want to want the king servants to hang him from the tree तो इसमें था कि क्या टर्टल जो था वो वाकई चाहता था कि उसको जो किंग के सर्वेंट है वो उसको ट्री पे हैंग कर दे। तो इसका आंसर यहाँ पे है no he didn't turtle turtles are not happy on the trees कि नहीं, वो बिल्कुल ऐसा नहीं चाहता था क्योंकि टर्टल जो होते हैं कछुए वो दरख्तों पे बिल्कुल खुश नहीं होते। तो इसका नंबर यहाँ पे है एफ़ तो हम यहाँ पे राइट कर देंगे एफ़ तो स्टूडेंट्स इसी तरह आपने नेक्स्ट जो है, ये थ्री जो है, ये आप खुद करेंगे। यहाँ पे इनके आंसर इन्हीं में से हैं और उनके आपने यहाँ पे नंबरिंग देनी है। और एंड पे फिर मैं बोलूँगी please subscribe our channel and press the bell icon. Thank you.